नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। एक बार फिर मैं न्यूज़ रूम में मौजूद हूं और यहां से आपको तमाम अपडेट्स जो हम दे रहे हैं वो तमाम अपडेट्स आप सुन करके शायद हैरान हो जाएंगे, क्योंकि आज की सबसे बड़ी खबर यही रही कि मोरबी पुल हादसा हुआ, उसके बाद प्रधानमंत्री का शेड्यूल बना, शेड्यूल बनने के बाद वो पहुंचे भी, लेकिन उसके बावजूद भी कोई बड़ी कार्रवाई होती हुई अभी तक नज़र नहीं आई। उसके बाद जब पूछताछ होती है तो अलग-अलग बातें कही जाती है, कोई भगवान को दोष करार दे रहा है तो कोई यहाँ पर किस्मत को ख़राब बता रहा है। देखना बेहद दिलचस्प होगा कि आखिरकार इन मामलों के बीच में मोरबी पुल हादसे को लेकर के जो यहाँ पर तमाम कयासें लगाई जा रही हैं, जो तमाम पहलू यहाँ पर उठाए जा रहे हैं, क्या वो यहाँ पर भाजपाइयों को लेकर के एक अलग सच्चाई गढ़ती हुई नजर आ रही है? और अगर भाजपाइयों के लिए ये बुरी खबर सामने हो सकती है तो क्या यहाँ पर पटेल का इस्तीफा होगा या नहीं? ये तमाम मुद्दे मैंने आपको एक एक करके इसलिए गिनवाए क्योंकि इन्हीं पर आज चर्चा करेंगे। न्यूज़ रूम में हमारे सहयोगी मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार मोरबी पुल पर हुए इस हादसे का जिम्मेदार कौन और अगर सीएम bhupendrapatel की निगरानी में ये सब कुछ हुआ है तो उन्होंने अभी तक जो है इस्तीफा क्यों नहीं दिया। सबसे पहले हमारे साथ ऋतिक मौजूद है, ऋतिक से बातचीत कर लेते हैं। ऋतिक, मोरबी पुल का हादसा जो है वो सभी ने अपनी आंखों के सामने देखा। वो भयावह मंजर देखने के बाद मैनेजर का रिप्लाई आता है, मतलब उनको हिरासत में लिया जाता है मोरबी पुल हादसे से जो जुड़े हुए थे वो, तो उनको ले, जब हादसे को लेकर के उनको गिरफ्तार किया जाता है, उनसे सवाल जवाब किया जाता है तो वो बोलते हैं कि ये सब तो भगवान की इच्छा है।
देखिए मैं बताता हूँ, इसमें बीजेपी अपनी लिपापोती कर रही है। आपने देखा तीस तारीख तारीख को ये हादसा हुआ था। तीस तारीख को हादसा होने के बाद शेड्यूल तैयार किया जाता है, समय सारणी तैयार की जाती है और फिर नरेंद्र मोदी भाई साहब वहाँ पहुँचते हैं। कब? कल पहुँचते हैं। और पहुँचने के बाद आप ये देखिए कितना ली, ली, लिपापोती की जा रही है। आप ये देखिए वहाँ पर, तो आप ये देखिए वहाँ पर जब हम पहुँचते हैं, नरेंद्र मोदी वहाँ पर पहुँचते हैं तो फ्रीजर चेंज किए जा रहे हैं, टाइल्स लगाए जा रहे हैं, लीपापोती की जा रही है, कलर पुताई की जा रही है। क्या चल रहा है ये? कहीं ना कहीं गुजरात मॉडल जो है ध्वस्त होने की तस्वीरें सामने आई हैं।
वो भी भगवान की इच्छा होगी ना।
अब भगवान की इच्छा, भगवान किसी का बुरा चाहता है? ऐसा कौन सा भगवान है बताइए मुझे कि जो भगवान किसी का बुरा चाहता है? भगवान का दाता, देने वाला होता है भगवान, किसी को लेने वाला नहीं होता है। आप ये समझिए पूरी तरीके से गुजरात मॉडल ध्वस्त है, यहाँ पर लीपापोती की जा रही है। कल सामने जो तस्वीर आई उसमें क्या कहेंगे bhupendrapatel, क्या कहेंगे? आप जिस मैनेजर को पकड़ने की बात कर रहे हैं, आपकी पहली गलती रही कि आपने घड़ी बनाने वाली कंपनी को ये जो है टेंडर दे दिया। आप बेरोजगार रखेंगे युवाओं को तो ये तो होना ही है। घड़ी बनाने वाला पुल बनाएगा, पुल बनाने वाला सब्जी बेचेगा। तो ये आप समझिए यहाँ पर जो गुजरात मॉडल है वो पूरा ध्वस्त हुआ। नरेंद्र मोदी कल कुछ बोल नहीं पाए, bhupendrapatel को इस्तीफा देना चाहिए, तभी गुजरात की जनता को शांति मिलेगी।
घड़ी बेचने वाले कंपनी के मैनेजर जी का ये बात कहना है कि यहाँ पर जो कुछ भी हुआ है उसमें हमारी बहुत मेहनत लगी थी, हम तमाम कर्मचारी बहुत ही मेहनत के साथ जो है इस पुल को खड़ा करने में लगे हुए थे, इसकी रंगाई पुताई कर रहे थे, लेकिन उसके बाद भी ये गिर गया है, तो इसमें हमारी गलती नहीं है, भगवान की गलती है।
देखो वो देखो उस मैनेजर को ये सोचना चाहिए, आप भगवान की गलती बता रहे हैं, पहले तो आपको ये गलती एक्सेप्ट करना चाहिए कि आपने टेंडर लिया क्यों, आपको घड़ी बनाना चाहिए था, आपने पुल बना दिया। तो आप अपना पल्ला झाड़ रहे हैं, आप वही कर रहे हैं जो बीजेपी कर रही है, bhupendrapatel इस्तीफा नहीं दे रहे हैं, आप भगवान पर यहाँ गलती दोष धरा रहे हैं। इसमें भगवान की गलती नहीं है, इसमें आपकी भी गलती है, आप भी जिम्मेदार हैं। क्यों जिम्मेदार हैं कि आपने इस टेंडर को लिया, आपने एक्सेप्ट किया, आपको मना कर देना चाहिए था। तो ये जो मैनेजर साहब हैं, आपने एक सौ चौंतीस लोगों की जो है जान ली, आप उसके जान लेने के हकदार हैं। तो आपको सबसे पहले ये तय करना होगा कि गलती किसकी है, भगवान की गलती नहीं है, इसमें आपकी गलती है। आप खुद से जाइए और ये एक्सेप्ट कीजिए।
एक सवाल जो मैंने कल भी पूछा था और आज भी पूछ रही हूँ, पटेल का इस्तीफा अभी तक नहीं, पटेल के ऊपर कोई कार्रवाई अभी तक नहीं, जबकि इस पूरे मामले की निगरानी उन्हीं के राज्य में थी।
देखिए, आप ये समझ लीजिए, आज चुनाव जो गुजरात के चुनाव होने हैं उसकी तारीख को घोषणा आज हो सकती है, ऐसा कहा जा रहा है चुनाव आयोग के द्वारा। अगर वो इस्तीफा नहीं देंगे तो गुजरात की जनता उनको हमेशा के लिए इस्तीफा दे देगी, उनको कोई वोट नहीं मिलेगा। जिस सीट से वो लड़ते थे उस सीट को हारेंगे और प्रधानमंत्री सॉरी मुख्यमंत्री लायक तो वो है ही नहीं, ये तो तय हो चुका है।
धन्यवाद। देखिए, यहाँ पर मुख्यमंत्री के लायक है या नहीं है वो इस बार जनता तय करेगी, लेकिन यहाँ पर जो है सटीक अपडेट हम आप तक पहुँचा रहे हैं और उसके बाद देखेंगे कि आखिरकार पटेल का इस्तीफा अगर होता है तो सबसे बड़ी खबर हमारी टीम आपको पहुँचाएगी। राहुल अब हमारे साथ मौजूद है। राहुल, यहाँ पर जो देख रहे हैं हम बार बार मोरबी पुल का जो हादसा है वो जनता के दिलों में इस वक्त तो एक भयावह तस्वीर की तरह है, लेकिन उसके बावजूद भी इसको राजनीतिक पार्टियाँ जो है अपने खेले की तरह इसका इस्तेमाल कर रही है, खास करके भाजपा की अगर हम बात कर लें, वो इस मुद्दे को इस तरीके से बरगलाने की कोशिश करी जैसे कि ये कभी हुआ ही नहीं था। अगर जिसके ऊपर उन्होंने भरोसा जताया, जिस कंपनी के ऊपर भरोसा जताया था, उस कंपनी के मैनेजर कहते हैं भगवान की इच्छा है, हमने तो अपनी तरफ से पूरी मेहनत की थी।
देखिए, मुझे ऐसा लगता है कि बीजेपी जो सरकार है या इनके अंतर्गत जितनी भी कंपनियाँ काम कर रही है, उन्हें अपना सारा काम छोड़कर भगवान को सब कुछ सौंप देना चाहिए। भाई, जब सब कुछ भगवान ही संभाल रहे तो आपकी जिम्मेदारी नहीं है। pmmodi को इस्तीफा देना चाहिए, अमित शाह को इस्तीफा देना चाहिए। भाई, भगवान अगर चला रहे हैं तो अपने हिसाब से चलाएँगे, जब कुदरत वो अपने हिसाब से चला रहे हैं। तो देखिए, मैं अगर बात करूँ तो मैं यहाँ पर निर्मला सीतारमण का बात करना चाहूँगा। निर्मला सीतारमण जो ये कह रही है कि रुपया कमजोर नहीं हो रहा, डॉलर जो है वो मजबूत हो रहा है। आने वाले टाइम पे ये लोग ये कहेंगे कि नहीं, महँगाई नहीं बढ़ रही है, लोगों ने क्या कर दिया है कि मतलब सामान खरीदना बंद कर दिया। इस इस तरीके के ये लोग बयान दे रहे हैं जो कि बेतुके बयान है। और मुझे ऐसा लगता है कि बीजेपी के ये जो नेता हैं, बीजेपी के ये मंत्री हैं, आज अपनी खामियों को छुपा रहे हैं, लेकिन खामियाँ छुपाने से कुछ नहीं होगा। जनता सब जानती है, सच जानती है। pmmodi उस वक्त morbi नहीं पहुँचे जब आ, कितने लोग मर गए थे, कितने लोग घायल पड़े थे। उनके दौरे से पहले आप अस्पताल को बेहतर बनाते हैं, वहां पर नए कूलर लगाते हैं, रंग रोगन पोताई वोताई की जाती है। भाई, इसका मतलब तो ये है कि बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे हजार मर जाए, लाख मर जाए, करोड़ मर जाए, उनके लिए चुनाव नहीं।
लेकिन वो तो भगवान की इच्छा है ना।
उन, देखिए, देखिए अगर मैं बात कर रहा हूँ वहाँ उस पर भी मैं आऊंगा, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। जो जैसे कोरोना के वक्त में हमने देखा कितने लोग मर गए, लेकिन बीजेपी अपनी राजनीति करती रही, उन्होंने सारा दोष मर दिया कि भाई ऑक्सीजन की कमी थी ही नहीं है, और तमाम इस तरह की बात जो है उन्होंने कही थी। और फिलहाल देखिए भगवान की इच्छा की मैं बात वही मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि अगर सब कुछ भगवान की इच्छा है तो आप भगवान को सब सौंप दो, भगवान सरकार चलाएंगे, भगवान दुनिया ही चलाएंगे, तो आप बैठकर फिर कर क्या रहे हो? जब भगवान ही सब संभाल रहे तो आपको प्रधानमंत्री किस लिए बनाया, गृह मंत्री किस लिए बनाया, मुख्यमंत्री किस लिए बनाया? तो ये तो फिर जनता की गलती। देखिए मैं ये समझ रहा हूं कि गुजरात चुनाव से पहले बीजेपी को कुछ समझ नहीं आ रहा है, इनकी हार तय है। आम आदमी पार्टी ने चुनाव से पहले जिस तरह से जनता को अपने साथ जोड़कर रखा है, सत्ताईस साल से बीजेपी गुजरात में कुछ कर नहीं रही, इनके पास केवल वही हिंदू मुस्लिम जाति समुदाय नस्ल इन पर बात करने के लिए मुद्दे रहते हैं। जब बेरोजगारी शिक्षा स्वास्थ्य की बात हो तो ये लोग भगवान की बात करने लगते हैं। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बार का जो चुनाव है वाकई बहुत ज्यादा दिलचस्प होगा और गुजरात चुनाव से पहले बीजेपी को कहीं ना कहीं बड़ी टक्कर आम आदमी पार्टी देगी।
बिल्कुल सही बात कही है आपने, लेकिन एक बात अभी समझ में नहीं आ रही कि राजस्थान में कुछ होता है, दिल्ली में कुछ होता है, झारखंड में कुछ होता है, तो उस हादसे को भगवान का नाम तो दिया ही नहीं जाता है, वहाँ पर भी तो भगवान की इच्छा से लोगों की जान गई हुई होती है।
देखिए मुझे ये कहते हुए बहुत आश्चर्य हो रहा है कि बीजेपी के लोग इतने गंदे लोग हैं कि इन्होंने भगवान को उतार दिया है। भाई भगवान खुदा वो उसका उसका एक अलग दायरा होता है, वो एक अलग है। और हम ये देख रहे हैं कि आप जब फंस जाते हैं तो आप भगवान पर दोष मर देते हैं, आप जब आप पर सवाल जवाब होने लगता है तो आप भगवान को उतारने लगते हैं। भाई भगवान की एक अलग उपाधि है, आपकी एक अलग उपाधि है। गुजरात के मुख्यमंत्री ने अभी तक अपनी गलती नहीं मानी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गलती नहीं मानी। वैसे तो अचानक से संबोधन करने लगते हैं, शाम को छह बजे पीएम मोदी का लाइव हर कोई चलाने लगता है, लेकिन कल उन्होंने इस तरह का कोई संबोधन किया, पूरे देश की जनता से माफी मांगी, अमित शाह ने माफी मांगी। जब भाई वोट की बात होती है, चुनाव की बात होती है तो आप गुजरात भागकर चले जाते हैं, और जब वहां पर जनता को मजबूर, जब जनता परेशान होती है, जनता को आपकी जरूरत होती है तो आपका शेड्यूल बना रहता है, अपना टाइम टेबल बना रहता है। तो देखिए ये बीजेपी के लोग हैं। और मैं अगर बात करूं तो भ्रष्टाचार की बहुत बड़ी बात यहां पर निकल रही है। मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान का इस्तीफा हुआ, भाई इतना बड़ा जो आंगनबाड़ी घोटाला हुआ, वहां पर तो कोई बात नहीं हुई। ईडी, एनसीबी, सीबीआई जो भी सरकारी एजेंसी है केवल विपक्ष के लिए। मोदी सरकार साफ है, पाक है और दूध की तलाई तो धुली हुई है।
एक आखिरी सवाल, उसके बाद फिर हम इस खास कार्यक्रम को बंद करेंगे। आप ये बताइए कि जैसे हम मैं कल सवाल पूछ रही थी कि पटेल का इस्तीफा, आज सवाल ये है कि प्रधानमंत्री वहाँ पहुँचे थे कल, उसके बाद लोगों को मुआवजे की बात कही, उन्होंने संबोधित किया। यहाँ पर क्या लगता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी तक पहुंचे नहीं थे गुजरात, तो शायद यहाँ पटेल के ऊपर कार्रवाई नहीं हुई होगी, लेकिन अब तो प्रधानमंत्री पहुंच चुके हैं, जो जनता के बारे में बहुत सोचते हैं, जनता को बहुत प्यार करते हैं, तो जनता के हित को देखते हुए जो उनका सबसे बड़ा दोषी है यानी कि सीएम पटेल, जिनके ऊपर बार बार आरोप भी लग रहे हैं, क्या उनसे इस्तीफा ले पाएंगे?
देखिए इस्तीफे की बात करूं, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी में इस्तीफे जैसा किसी शब्द का महत्व है, क्योंकि इस्तीफा होगा नहीं, क्योंकि इनकी गवर्नमेंट है ना, इनकी सरकार है। भाई इस्तीफे की बात मैं तो स्मृति ईरानी को फिर यहाँ पर जोड़ना चाहूंगा।
अधीर रंजन चौधरी ने एक गलती से शब्द क्या बोल दिया था देश की महिला राष्ट्रपति के पति के बारे में, और उस मुद्दे को आप सड़क से संसद तक उठाए ले गई। ठीक है, आपने वहां पर खुद द्रौपदी मुर्मू का अपमान किया, सबने देखा है। सोनिया गांधी का आपने अपमान किया, सोनिया गांधी माफी मांगो, अधीर रंजन चौधरी माफी मांगो। आज आपने बोला कि जो bhupendrapatel है उन्हें माफी मांगनी चाहिए, आज आप बोल रहे हैं कि pmmodi को माफी मांगनी चाहिए, अमित शाह को माफी मांगनी चाहिए। देखिए, ये लोग तब नजर आते हैं जब इनका मुद्दा जुड़ जाता है विपक्ष के लिए, क्योंकि इन्हें इनकी आदत बनी हुई है कि विपक्ष से इस्तीफा मांगा जाए। जब इनकी पार्टी का काम होता है या इनकी पार्टी में गड़बड़ घोटाला होता है तो ये अंदर खाने उसको दबा ले जाते हैं और चुपचाप बैठ जाते हैं। लेकिन सरकार जो काम कर रही है, जनता सब कुछ देख रही है। और मुझे लग रहा है कि जिस तरह से गुजरात की जनता बदलाव की बात कर रही है, इस बार बदलाव होना चाहिए। सत्ताईस साल से जो पार्टी गुजरात में है, एक ऐसा पुल उन्होंने बना दिया जो किसी के, किसी के लिए बेहतर तक नहीं था, हफ्ते भर में ढह ढा गया। और देखिए, उस पर मैं अगर बात करूं तो जंग लगा हुआ था, पुल ठीक से नहीं बना हुआ था, उस कंपनी को आपने कॉन्ट्रैक्ट दिया जिसको भाई कंस्ट्रक्शन का एबीसीडी नहीं आता। तो यहां पर सारी चीजें नजर आ रही है कि भ्रष्टाचार पूरी तरह से हुआ है। pmmodi जो कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, भाई मध्य प्रदेश में खा भी रहे, गुजरात में भी खा रहे। स्मृति ईरानी की बेटी जॉयस ईरानी, जिनका गोवा में रेस्टोरेंट था सिली एंड सॉल बार, देखिए सब जानते हैं, जनता सब जानती है, लेकिन जनता अपना जवाब केवल वोट के जरिए देगी। और मुझे ऐसा लग रहा है कि विपक्ष को आज सरकार इसलिए कहीं ना कहीं दबा रही है ताकि विपक्ष ऊपर ना उठ सके।
ठीक है, धन्यवाद राहुल। देखिए, यहाँ पर पटेल का इस्तीफा होगा या नहीं होगा, ये अभी भी सबसे बड़ा सवाल है। हमारे सहयोगी ने अच्छे से बताने की कोशिश की है कि पटेल जिस तरीके से दिखाई दे रहे हैं, उसके बाद प्रधानमंत्री यहाँ पहुँचते हैं, शायद कोई कार्रवाई हो, इस बात की उम्मीद जनता भी कर रही है और हम भी कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई कार्रवाई होती हुई नजर नहीं आ रही है। आप लोगों को क्या लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, पटेल का इस्तीफा होगा या नहीं। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news।